बुढ़ापे तक स्वस्थ रहने के 40 नियम जरूर सुने। नंबर एक, हमेशा कोशिश करें कि सूर्योदय होने से पहले बिस्तर छोड़ दें। ऐसा करने से आपके अंदर निहित नकारात्मक ऊर्जा कम होती है, जो कि जीवन में सफलता पाने के लिए ज़रूरी है। नंबर दो, सुबह बिस्तर छोड़ते ही बिना मुंह धोए कम से कम एक गिलास पानी ज़रूर पिएं। नंबर तीन, कभी भी खाली पेट दूध वाली चाय ना पिएं। ऐसा करना शरीर को बहुत हानि पहुंचाता है। नंबर चार, हर रोज़ सुबह के समय पेट साफ करने की आदत डालें। ऐसा करना ज़रूरी है। कई लोग कहते हैं कि हमें तो सुबह जाने की आदत ही नहीं है। ये बहुत हानिकारक है। शरीर के अंदर मौजूद खाने को यदि 12 घंटे से ज़्यादा पेट में रखते हैं तो जहर और तेजाब बनना शुरू हो जाता है। नंबर पाँच, हर रोज़ अपने दांतों को साफ़ करना ज़रूरी है। पूरी रात हमारे मुंह में दांतों के अंदर बैक्टीरिया पैदा होते हैं, जिन्हें सुबह ब्रश करके साफ़ करना ज़रूरी है। इसके साथ ही उनकी दुर्गंध भी साफ़ होती है और दांत मजबूत और चमकीले बनते हैं। नंबर छः, हमें हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि सुबह नौ बजे से पहले नहा लिया जाए। ऐसा करने से आप में पूरे दिन स्फूर्ति बनी रहती है और आप अपने कामों को बेहतर ढंग से अंजाम दे पाते हैं। सुबह जल्दी नहा लेने से मूड हमेशा फ्रेश रहता है। नंबर सात, नहाने के बाद हर बार साफ कपड़े पहनें। अगर आप नहाते रोज़ हैं लेकिन आप कपड़े हमेशा मैले कुचैले ही पहनते रहते हैं तो आपके नहाने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपके अस्वस्थ होने के चांस फिर भी रह जाते हैं, इसलिए हर बार साफ कपड़े पहनने की आदत डालें। नंबर आठ, हर बार खाना खाने से पहले साबुन से हाथ ज़रूर धोने चाहिए। इससे आप हमेशा बीमारियों से बचे रहेंगे। आपके हाथों में जो गंदगी होती है वो खाने के साथ अंदर नहीं जा पाएगी। नंबर नौ, खाना खाने से ठीक पहले पानी कभी ना पिएं। कम से कम आधा घंटा पहले पानी पिएं। इसी तरह खाने के साथ साथ भी पानी नहीं पीना चाहिए। खाना खाने के कम से कम आधे घंटे बाद पानी पिएं। इससे आपकी पाचन शक्ति हमेशा दुरुस्त रहेगी। नंबर दस, कभी भी बहुत ज़्यादा तेल वाली चीज़ें ना खाएं या फिर तली हुई चीज़ें बहुत कम खाएं। इसी के साथ बहुत ज़्यादा नमक, मिर्च और मसाले वाले भोजन से भी बचें। हमेशा सादा भोजन करें। ये बहुत ही ज़रूरी स्वस्थ रहने के उपाय हैं जो बहुत ज़्यादा फ़र्क डालते हैं। नंबर ग्यारह, अपने भोजन करने का एक निश्चित समय तय करें। जैसे अगर आप सुबह नौ बजे नाश्ता करते हैं तो हर रोज़ नौ बजे ही नाश्ता करें। इसी तरह अगर लंच एक बजे करते हैं तो रोज़ एक बजे ही लंच करें, क्योंकि आपके खाने के समय के हिसाब से ही हमारा पाचन तंत्र और पूरा शरीर उस खाने को पचाने की तैयारी करता है।
नंबर बारह, हर रोज़ कम से कम आठ से बारह गिलास पानी ज़रूर पिएं। इतना पानी पीना स्वस्थ रहने के लिए और शरीर की पूर्ति के लिए ज़रूरी है। नंबर तेरह, पानी कभी भी ऊपर से ना पिएं। पानी हमेशा मुंह लगाकर ही पीना चाहिए और थोड़ा-थोड़ा करके पीना चाहिए। खड़े-खड़े ऊपर से पानी पीने के कारण घुटने और किडनी खराब हो जाती है। नंबर चौदह, कभी भी बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पीना चाहिए। आजकल हम सब फ्रिज का पानी पीते हैं, जो कि स्वास्थ्य के लिए बड़ा खतरा है। हमें हमेशा मटके का पानी पीने की कोशिश करनी चाहिए, ये सर्वोत्तम है। नंबर पंद्रह, हमें कभी भी दुकानों से मिलने वाली कोल्ड ड्रिंक नहीं पीनी चाहिए। इनमें बहुत हानिकारक तत्व होते हैं जो कि शरीर को ख़राब कर देते हैं। इससे अच्छा ये है कि आप घर पर नींबू पानी या कोई भी ठंडाई बनाकर पिएं। नंबर सोलह, हमें कभी भी बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से नहीं नहाना चाहिए। ऐसा करने पर हमेशा तबीयत बिगड़ने का खतरा बना रहता है, क्योंकि शरीर अपने अंदर के तापमान का संतुलन नहीं बना पाता। नंबर सत्रह, हमें कभी भी किसी दूसरे व्यक्ति का तौलिया और ब्रश इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे हमेशा संक्रमण होने की आशंका बनी रहती है। नंबर अठारह, हमें हमेशा अपने नाखूनों को काट कर रखना चाहिए, नहीं तो उनमें इकट्ठा होने वाला मैल खाने के साथ आपके पेट में जाकर गड़बड़ी पैदा कर देता है। नंबर उन्नीस, कभी भी बहुत ज़्यादा बड़े बाल नहीं रखने चाहिए। हमें उनको समय-समय पर कटवाते रहना चाहिए। बड़े बालों की देखभाल के लिए जो वक्त और पैसा हमें चाहिए वो हम मैनेज नहीं कर सकते। इससे अच्छा ये है कि बाल सदैव छोटे रखें। नंबर बीस, कभी भी दही सूर्यास्त के बाद ना खाएं। दही प्रयोग करने का सबसे सही समय सुबह और शाम है। दही में अगर नमक की जगह चीनी डालकर खाएंगे तो यह आपके लिए ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक होगा। नंबर इक्कीस, कभी भी छाछ पीने या दही खाने के तुरंत बाद दूध ना पिएं। इन चीज़ों के इस्तेमाल के बीच कम से कम एक घंटे का समय ज़रूर दें। नंबर बाईस, खाना खाने के बाद हमेशा थोड़ा सा मीठा और सौंफ के दाने ज़रूर खाएं। नंबर तेईस, खाना खाते वक्त कभी भी बातें ना करें। ये बहुत ही बुरी बात है जो कि स्वास्थ्य की दृष्टि से भी ठीक नहीं है। नंबर चौबीस, कभी भी खड़े-खड़े खाना ना खाएं। आयुर्वेद के अनुसार ऐसा करना अपने स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने जैसा है। खाना हमेशा बैठकर खाएं। नंबर पच्चीस, खाना खाते वक्त किसी चीज़ के बारे में ज़्यादा ना सोचें। गुस्से में कभी भी भोजन ना करें। पहले अपने आप को शांत करें, फिर भोजन करें।
नंबर छब्बीस, खाना खाते ही कभी नहीं सोना चाहिए। अगर आप सोना ही चाहते हैं तो कम से कम आधा घंटा तो ज़रूर रुकें, उसके बाद सोएं। नंबर सत्ताईस, कभी भी कोई किताब या अखबार पढ़ते हुए खाना नहीं खाना चाहिए। इसी तरह खाना खाते वक्त कभी भी टीवी नहीं देखना चाहिए। ऐसा करने से आपकी याददाश्त कमज़ोर होती है। नंबर अट्ठाईस, सुबह उठने के बाद कम से कम 100 मीटर पैदल ज़रूर चलें। ऐसा करने से आप कई रोगों से बचे रह पाएंगे और पूरे दिन आप में एनर्जी रहेगी। नंबर उनतीस, कभी भी अपने डिनर यानी रात के खाने में गरिष्ठ भोजन यानी भारी और तेल वाला भोजन ना करें, जैसे चावल, राजमा और मीट मांस आदि। नंबर तीस, हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो भी भारी भोजन करना है वो सूर्यास्त से पहले ही करेंगे, सूर्यास्त के बाद नहीं। इस तरीके से आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। नंबर इकतीस, छोटी मोटी समस्याओं के लिए कभी भी अंग्रेजी दवाओं का इस्तेमाल ना करें। कुछ लोग रोज़ एक या दो टैबलेट तो ले ही लेते हैं। ये शरीर को बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देती हैं। नंबर बत्तीस, जितना हो सके दोपहर में सोने से बचें। दोपहर में सोना बीमारियों को बुलावा देना है, इसलिए इन Health Tips को हमेशा मानें। नंबर तैंतीस, हमें बहुत अधिक देर तक टीवी नहीं देखना चाहिए। इससे न सिर्फ आंखें खराब होती हैं बल्कि आपका टाइम टेबल भी ख़राब होता है। नंबर चौंतीस, आजकल के बच्चे मोबाइल से चिपके रहते हैं। उनके लिए बता दें कि मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल कभी ना करें और ना ही मोबाइल को अपने पास रखकर सोएं। इससे रेडिएशन का खतरा बना रहता है। नंबर पैंतीस, रात का खाना हमेशा जल्दी ही खाने की कोशिश करें क्योंकि नौ बजे तक आपका डिनर हो जाए। नंबर छत्तीस, कभी भी रात को खाना खाते ही नहीं सोना चाहिए। रात के खाने के बाद कम से कम 500 कदम पैदल चलने की आदत डालें। नंबर सैंतीस, रात को हमेशा जल्दी सोने की आदत डालें। ज़्यादा देर टीवी से ना चिपके रहें। रात को सोने का अपना एक निश्चित समय बनाएं। नंबर अड़तीस, कभी भी रात को सोते समय अधिक पानी ना पिएं। अगर पानी पीना है तो सोने के टाइम से कम से कम आधा घंटा पहले पानी पिएं। सोते समय ज़्यादा पानी पीने से आपके दिमाग में ऑक्सीजन लेवल बढ़ जाता है, जो आपकी नींद में खलल डालने का काम करता है। नंबर उनतालीस, रात को सोने से ठीक पहले अपने दांतों को साफ़ करना ना भूलें, ताकि खाने के द्वारा दांतों से चिपकी गंदगी साफ़ हो सके और आपका मुंह पूरी रात साफ रहे। नंबर चालीस, हर रोज़ कम से कम सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें। ऐसा करने से आप मानसिक और शारीरिक दोनों रूपों से स्वस्थ रहेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।